सरकार की तरफ से तो नए रेट मिला सुक सुविदा मिली है लेकिन क्या मुझदूरों को वा चीज मिल रही है ये एक मुद्धा है वो सभी मुझदूरों ने मिलकर एकठा हो कर एक डिसीजन लिया कि हम लोग सभी अड़ताल करेंगे बैठेंगे और ये हमारा राइट भी है ह हमें करना चाहिए क्योंकि सरकार जिस तरी के से वादे करती है उन नीचे तक ग्राउंड रिपोर्ट दिखाते हैं नहीं है लागू होता है नहीं है ली कमागे डेली खाने वाले लोग हैं हम अंडी में काम करने आते हैं तो हमें हमारा पशीना सुकने से पहले मिदूरी मिल का il have a nandana हमारी पेडा मझासमनी नरवाणया में पंचिए यहां मजदूरों की शमश्चछा को लेकर हम उनसे बात करें गये ? क्या उनकी शमश्चा है और किस प्रकार उनोंने अरत्य झृट और क्या प्रिशान है ? हमें इसके बारे बात करेंगे घूरों चाहेंगे तो हम साथ रुपे उन्हेतर पैसे लेकिन अब की बार सरकार ने को देखते हुए भी महामारी है और मजदूरों को सरकार की तरफ से कोई साहिता मिलने चाहिए तो अलग अलग जगा चीजों के रेट बढ़ाए गए हैं लेकिन जो सरकार की तरफ से नोटिस आया था यहां के जो सरकार की तरफ से नोटिस आया उसमें यही का गया है कि जो आठ तारीक से मजदूर काम कर रहा है वो चाहे पुराना माल या नया माल आ रहा है वो उसका सब को ने अरेट बिलेगा अले क्या रेट साय और प्या रेट ऐने चाहिए निया रूपए उन्हेतर पैसे ती आप द क candy जो रुबार हो गया है और लोडिंग का 2 रुपय था डाइ अवी रुपय था अलग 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 था लेकिन अब 4 कर दिया सरकार ने उस का रहिए तो हमें नुक्सान होगा अर्ति ये बात कह रहे हैं लेकिन अर्तियों को या सरकार को या सेक्टरी को ये बात भी समझने चाहिए कि अगर आठ या नो दिन के बाद वो नया रेट हमको मिलेगा मंडी का एक मामला है कि कोई कुछ लोग आ जाते हैं कुछ लोग कल को नहीं आए कि कोई कोई मजदूरी करने वाला फिक्स नहीं है या पर कभी आ जाते हैं कभी नहीं आ जाते हैं लेकिन वह रेट मिलेगा किसको क्योंकि सरकार की तरफ से तो वह चीज मिल गई है सरकार की तरफ से तो नया रेट मिला सुक सुविदा मिली है लेकिन क्या मजदूरों को वह čीज मिल रही है यह मुट बग्दा है और उसे के लिए हम सब लोग इकटा हैं к्यार किया हैं क्युक्स facing नय रेट जो आपको मिलएगा मिलना चाहिए यहाँ पर नहीं मिल रहा है और तारीक शे लागो आज बारारा तारीक है 12 तरह कि हमें इसका असवासन कि नए रेट मिलेगा लेकिन कम बिलेगा और कैसे मिलेगा इसका कोई सिल्यूशन हम को नहीं दिये गया है और इसलिए सभी मज़ूरों ने मिलकर एक डिसीजन लिया कि हम लोग सभी अड़ताल करेंगे बैठेंगे और यह हमारा राइट भी है हमें करना चाहिए क्योंकि सरका जिस तरी के से वादे करती है उन नीचे तक ग्राउंड रिपोर्ट दिखाते हैं नहीं है लागू होता है नहीं है तो यहां पर कितने मज़ूर है और कितने दन तक आपके अड़ताल सबसक्ति है अनिशीजन यह अपनी है डिसीजन यह है कि वैसे तो अनिशीजन यह जब जब तक नयारेट लागू नहीं होगा जब तक पूरी मंडी के अड़ती है और परसासा नहीं यह बात नहीं मानेगे कि नयारेट लागू होगा या नहीं होगा जब तक अड़ताल चलेगी और दूसरी बात है जब तक सभी मज़दूर इकटा है जब तक हड़ताल चलेगी क्योंकि इसमें कोई एक वैक्ती को टागेट नहीं कर रहा है कि हरताल करेंगे या नहीं करेंगे क्योंकि समस्या सबकी है और सबकी समस्या का सभी के पास सल्यूशन होना था ऐसा नहीं है कि में एक मीटिंग में कोई नीरना लेकर आऊँगा और वो इस सब भी माने क्यूंकि अगर हम किसी को प्रतान बनाते है या बना हुआ है उसका पहला करतव है कि मजदूरों की बाते सुने और फिर उसको कमेटी में रखे लेकिन यहाँ पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो रहा है यहां पर वही लोग वहां पर जाते हैं वही अपनी बात रखते हैं वही डिसीजन लेते हैं और सिधा यहां पर सुनाया जाता है उससे लोग कुछ लोग खुस हैं कुछ लोग ना खुस हैं लेकिन अब की बार मजदूरों नहीं कटा होकर एक निन्न लिया है कि हम लोग इक जब तक नए रेट नहीं लागू होगा अब मांगी है कि जो COVID-19 को देखते हो सरकार ने हमको साहिता दिया वसाहिता सभी मजदूरों को मिलने चाहिए ये एक मुद्धा है हमारा आपकी बार मैं यहां मंडी में काम करता हूँ हमारे जो मजदूर भाईयों की जो मांग है कि जो सरकार ने आठ तारीक से जो नए रेट लागू किये थे वो मजदूरों को मिलने चाहिए लेकिन सरकार हमें शिर्फ आसवासन देरी है जो यहां के सेक्टरी है और SDM अभी जो मीटिंग होई थी उसमें भी यह आसवासन दिया गया कि आपको मिल जाएंगे लेकिन आसवासन से कभी भी रेट ने मिलते आसवासन देना है तो आप आर्थियों को दीजिए जिनको हमारी मजदूरी देनी है उनको विश्वास दिलाईए कि सरकार आपको पैसे देदेगी और वो हमारे को पैसे देदे क्योंकि हम तो डेली कमाके डेली खाने वाणे वाणे लोग है हम मंटी में काम करने आते हैं तो हमें हमारा पशीना सुकने से पहले मजदूरी मिल जाने चाहिए लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है और इसलिए हमने सब लोगों ने कटा होके एक निर्ना लिया है कि जब तक हमारी बड़े हुए रेट और बड़ी मजदूरी नहीं मिलेगी तब तक हम काम नहीं करेंगे और जितने भी मजदूर है यह सब का फैसला है किसी एक व्यक्ति का फैसला नहीं है इसलिए जब तक हमारे को रेट नहीं मिलेंगे तब तक हमारी यह अरताल जारी रहेगी जो गुवर्मेंट ने और तारीक से लेवे रेट नों बढ़ा आए हैं और हमने सभी वर्दूरों को इसके बारे में बता दिया है वे जो रेट आर तारीक के बड़े है वो मदूरी रेट सब को मिलेंगे लेकिन इन्हें कुछ कान्फूजिन दा सभी मदूरों में हमने बिल्कुल कले कर दिया है सब मेरे पास आए थी वो हमने कले कर दिया जैसा कि गवर्मेंट का लैटर है उसके जो बीडिंग के रेट है वो बड़े मंदूर के रेट है समी मंदूरों को मिलेगे की मंदूर कासा ने दरखादा आएगा एक एक मदूर को शपर और तुरोग मेरे कारणने में बीशकते है